जोस्तों सफर में गामजन है सफर चल रहा है और इसी सफर में एक और बहुत अच्छे शौकीन जो माशालला से बहुत पुरानी ब्रीड है और उनके पास हम आए हैं और आप लोगों को शौक दिखाने के लिए जी अभी हम इस वक मौझूद है नमबर वन माशालला से नमबर वन कहलें और बहुत मशूर ब्रीडर छोटू राना सलीम भाई के पास और यहां पर हम मौझूद हैं राना सलीम भाई की क्या कहना चाहिए को इसको वाडी कहलें और या उनके शौक कहलें वहां पर अभी हम आचुके अलहम्दुलिल्ला तुका अब ही तो अब ही महां मौझूद हूं में चौक सानव्डा स सान वाला यह ने देख सकते हैंक आप माशाललल से यह में चौक है 2021 आप सबसाब आपको बहुत आच चछ वीडर और नजर आएमगे वो भी मैं दिखाँगा। और आना सलीम साहब से भी में मुलाकात कराता हूँ स्लाम अलेकुम कैसे हैं आप धीक्ता के एं माशालला माशालला भई कैसे हैं आपका शॉक कैसा जा रहा है वह बेतरीन अलगी जडागला बकरा कैसा है हमारा छोटू कैसा है वेफ्रीन आरा या अब हैं है विर्ड आरा भी नहीं बच Security आप बौद भारती होग झाले हैं उब देखते हैं उंसाइलला उन सब तमाम लोगों से में मिलाता हूं जी सब दुछरे सुछ करें एक खुप्सूरत सा ब्रीडर आप लोगों को करवाना है हमें वो आ चुका है ब्रीडर और दोस्तों छोटू ने आते ही मैंने अभी चीजे देखिए बात चल लिए माशालाह से डिस्कुशन चल लगी है सारे शौगी ने एक साहद है कर दोस्तों माशालाह से आप लोग देख रहे हैं चोटू का बच्चा चोटू के बारे में इतना मुझे कुछ बताने की कि इसका बच्चा है माशालाह से फाजिलपूर में जब से मैं देख रहा हूं ज्यादा तर अगर ब्रीट दो ही चोटू की ब्रीट चल लगी है और जिसके ओपर अभी लोग शौक कर रहे हैं पॉइंट से भी जहां मिल रहा हूं हर घर में कहीं ना कहीं एक चोटू की 50य साल अभी दातों मैं आप है दोस्तों लेख रहे है अभी抗ो माशालाह से दातों में चिह हूआ है वह उगा के पियारा बच्चा है बहुत ही प्यारा बच्चा है रानाय सलीम भाई इसके बाप की वीडियो दिखा रहे है पिक्चर दिखा रहे है कौन से है शेरू है दोस्तों यह आप लोग देख रहे है यह ब्रीडर यह शेरू है और चोटू का बाप माशा आला है बहुत प्यारी चीज प्सूर चीज बहुत प्यारा शौक दिखाया मैंने अभी आप लोगों को और अब आगे चलते हैं एक और शौकिंग के पास और आगे चलें आगे हम किसके पाँ जा रहे हैं अले मशूर जमाना पुश्पा पुश्पा राज अचा अरे वो नहीं है कहा है बकरे से आदे तो वो मशूर है मा आपको एक और शौकिंग के पास निखाते हैं और राया सलीम से थोड़ा सा आगे जस्त तक्रीबन चार शौक छोड़के आगे ही हमारे बहुत मशूर जमाना जो हैं पुश्पा सादिक शाह साब का माशा अललह से शौक यहां पे मोजूद है और आप देखते हैं बहुत हस प्रीडर यहां मोजूद है पुश्पा पुश्पा यह आगे दोस्तों पुश्पा माशा अललह से सादिक भाई अभी बड़े भाई है असलाम अलेकुम के सादिक भाई करें वा रहें आरे वा रहें वाएं पुश्पा अप लोगों के सामने आज अपुश्पा से भी दिदार कराते और यह आप देखे पुश्पा थोड़ा से खुल वाएंगे वाइंगे आप शास है भीतार करोगे पुष्पा को थोड़ा सा खोलेंगे रस्टी डाले यह कौन सा पच्छा है पुष्पा यह नाम किया है इसका नाम के भई नारे लग जाए जाए जाएगा जाएगा जी दोस्तों माशालला से यह पुष्पा बाहर आया है हमारा और आप देख रहे हैं खुबसूरत और एक अच्छा नाम बनाया है साधिक भाई ने भी इसका पुष्पा का और पुष्पा आप माशालला से देख सकते हैं यह अभी आप लोगों को मैं पुष्पा दिखा रहा और जिस तहां से आप इसके स्टीकर्स भी देख रहे होते हैं वाटसप ग्रूप में जितने भी टेडी शौकी ने वो और इसके विलॉक्स और इसकी वीडियो वगरा तो अब कंप्लीट विलॉक्स में आप लोगों को दिखा रहा हूं यह देख रहा है माशाला से दोस्तों अब यह मैं बिल्कुल अब करीब से दिखा रहा हूं कलर कि कॉंबिनीशन की सरह से इसकी पुषपा की वह दिखा रहा हूं बांदे, बांदे, मसला हो रहा है बांदे घ्रिच्षिव होते हैं ब्रीडर वाइट ब्रीडर भी मौजूद है इंके पास अवेलिबल है यसे के मैंने आप लोगों से पहले भी बताया कि यहां पर क्रॉसिंग करवाई जाती है लोगों की सहूलत के लिए कि यहां ज्याधा तर लोग जो हैं यहां पर दोस्तों ज्याधा-तर बगरी रखते हैं और बगर किंग वो गये, जितना भी ओगये माशाओला से इभी आगे आने वाला उसका भी दिदार कराऊंगा, मैं आपको पुष्प का भी दिदार करा दिया है, चोटू का भी दिदार करा दिया हम हमने आपको और इसी तरीके से जितनी सीरीज यहाँ पर चलनी है तमाम बगरे बगरियां हम आप आपको दिखा रहे हैं